मैं हूँ दिशान और इस वीडियो में हम हमारे यूट्यूब चैनल के लिए स्पेशलाइज फेस्बुक पेज बनाएंगे अगर आप भी कोई वीडियो क्रियेट करते हो या फिर कुछ भी चीज आप बनाते हो तो यूट्यूब के अलावा फेस्बुक के उपर यूट्यूब के ही जैसे अपनी वीडियो कैसे अप्रोड कर सकते हो चा यूट्यूब चैनल जैसे आप फेस्बुक चैनल कैसे बना सकते हो तो उसके लिए हम फेस्बुक के उपर इसी टाइप का पेज बनाएंगे तो अगर आप इसमें इंट्रेस्टेट है तो प्लीज इस वीडियो को पूरा एंट तक देखेएगा यह सब हम हमारे computer screen के उपर बनाएंगे So let's more to our computer screen Hi guys, तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारा जो YouTube के लिए जो हम पेज बनाएंगे वो तो हम यहाँ guys उपर create के option पे click करेंगे तो यहाँ हमें चार option show हो रहे हैं जिसमें से पहला है page, फिर add, फिर group और फिर event तो हमें अभी page बनाना है तो हम page पेज पर click कर देते हैं और यहाँ हमसे यह पूछ रहा है कि आपको brand और business का page बनाना है या community या public पेज़ पाफ तो यहाँ guys हम देख लेते हैं यहाँ है showcase your product and service, spotlight your brand and reach more customer on Facebook यहाँ हमें दिया है connect and share with people with your community, organization, team या club यह तो हम अगर कोई club के member है या club के लिए group बनाना है तो वो होगा और यहाँ होगा brand के लिए तो हम यहाँ brand कर प्लिक कर देते हैं तो यहाँ हम नाम राते हैं डि आ एससे अंटी दिशान वाइल आर्मी और यह category कह रहा है तो मैं यहाँ video creator यहाँ कर देता हूं और यहां से हम करते हैं continue करने के बाद यहां से मांग रहा है profile picture तो हम profile picture में हमारा जो लोग है उसे एड़ कर देते हैं और अब यह हमसे कह रहा है कि आपका cover page एड़ करें तो हम यहाँ अब जो cover page है उसे भी एड़ कर देते हैं तो यह हमारे सामने हमारे जो page है वो बनकर त्यार हो चुका है और यहां जो मैंने लोगों का size है यह 500 पिक्सल मैटिप्ले 500 पिक्सल लिया है क्योंकि अगर हम कोई छोटे लेवल के उपर इससे बनाते हैं तो यह ढंक से बनता नहीं है और शो नहीं होता तो यह cover page हमारे लोड नहीं हो रहा है इसलिए मैं से रिलोड कर लेता हूं तो यह हमारा cover page है वो भी यहां आ गया है और यहां यह निचे हमें option दे रहा है कि आप अपने strand को invite कर सकते हैं तो अभी एक बार के लिए मैं से remove कर रहा हूं और यह हमारा जो page है वो त्यार हो चुका है तो यहां guys यह option दे रहा है sport life video choose up to five videos to highlight at the top of your page तो यहां मैं add video पे click करता हूं तो यहां guys यह upload मांग रहा है यह optimize video नहीं इसके लिए guys मुझे video है जो यहां से upload करने होगी मेरे computer से तो अभी के लिए मेरे पास कोई video नहीं है इसलिए मैं इसे नहीं कर रहा और इसके बाद यह है guys playlist यहां side में हमें options मिल रहे हैं तो मैं इसे edit creator studio के अंदर हम click करते हैं देखते हैं यहां क्या show होगा तो यहां content playlist का आया है तो guys इसके अंदर तो अभी हम थोड़े research करके और इसे use करेंगे और अभी के लिए हमारे पास यह जो page है यह add हो चुका है और यहां हमें guys यह बहुत सारे options और भी मिल रहे हैं तो मैं अब जाता हूं यहां से about के column के अंदर तो about column में guys यह story के लिए कह रहा है story add के रही है तो मैं हमारा जो channel है उसी के ही यह जो page है इसे add कर देता हूं और title so मैं इसी हां डाल जेता हूं welcome to oh sorry Dishant while army तो अब मैं इसे publish कर देता हूं तो अब मैं इसे publish कर देता हूं this is a Facebook page of Dishant while army तो अब मैं इसे publish कर देता हूं तो यह हमारे about section के अंदर हमारी जो story है वो add हो गई है और अब मैं यहां category के अंदर हमारा YouTube creator या video creator यह है और username तो guys यहां पर जो हमारी जो website का जो उपर URL होता है इसे भी guys हम यहां से customize कर सकते हैं तो मैं यहां create page के उपर यहां जाता हूं तो यहां username के यहां डाला जाता हूं Dishan Viral आमें Okay So यह guys यहां पर हमारे go check का यह निशाइंगल चुका है कि आपने जो name चूज किया है वह अभी available है तो मैं से create username पर click कर जाता हूं For have a username तो यह guys यहां दिखा रहा है कि आप यह नाम यहां नहीं रख सकते तो मैं इसे वापिस reload कर लेता हूं क्योंकि यह loading बहुत ज़्यादा ले रहा है तो मैं यहां यह दी वी आमी रख देता हूं इसका नाम तो guys यह दिखा रहा है कि जो page है यह eligible नहीं है username के लिए तो इसके लिए हम यह use करेंगे यह किस टाइप में सही हो पाएगा तो username हम अपने अगली वीडियो में करेंगे तो यह है add start date start date मैं बाद में add करूंगा और यहां phone number के लिए कह रहा है तो phone number मैं यहां हम अपने phone number यूज कर लेता हूं 9680999397 तो हम इसे save कर देते हैं तो हमारा जो phone number है वो सेव हो चुका है messaging के लिए तो यही रहेगा और email ID है वो मैं यहां टाइप कर देता हूं यहां email ID मैंने यहां add कर दी है तो website वैसे तो guys मेरे पास एक website name भी है तो मैं यहां send mark dot in एक बार के लिए डाल रहा हूं तो यह भी यहां add हो चुका है और अब यहां edit other account so guys यह जो बाकी चीज़े हैं वो हम अपने next video के अंदर edit करेंगे so इस video में हमने बनाया अपने YouTube के लिए Facebook page और अगर आप भी YouTube हैं या YouTube पे आने वाले हैं तो इस type में आप अपना Facebook page है वो बना सकते हैं so thank you guys thanks for watching ।